Hello students, today we start our English book A Pact with Sun, chapter number 7, The Wonder Called Sleep. ठीक है, ये हमारी इंग्लिश की जो सेकंड बुक है ए पैक्ट विद सन, उसका चैप्टर नंबर सेवन है the wonderful the wonder called sleep. We know enough about what sleep is, though we do not know what exactly sleep cause. Sleep is a state of rest and unconscious rest. जैसा कि हम सोने के बारे में बहुत कुछ जानते हैं कि सोना क्या होता है, पर हमें उसका एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता है कि एक्चुअल में वो सोना है क्या जो हम स्लीप करते हैं, सोते हैं। Sleep is a state of rest and unconscious rest. Sleep क्या है? ऐसी स्टेट है जिसमें हमारी बॉडी में हम क्या रेस्ट करते हैं। When we sleep our body recover from fatigue cause by the day's activities. सोने के टाइम पे क्या होता है, हमारी बॉडी मतलब देखो पूरा दिन में क्या होता है, हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा थकी हुई होती है, दिन भर की जो हमारी एक्टिविटीज़ होती है। तो सोकर हम क्या करते हैं, जब हम सोते हैं तो वो सारी जो भी थकान होती है हमारी बॉडी की वो सब दूर हो जाती है। After a good sleep and the rest that it give we become alert and active again, ready for the normal activities of the day. लेकिन सोने के बाद क्या होता है, जब हम सो जाते हैं, रेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद जब हम सो के हम उठते हैं तो हमारी बॉडी फिर से एनर्जेटिक हो जाती है, हमारी बॉडी फिर से वही सब एक्टिविटी डेली की जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ होती है वो सब करने के लिए फ्रेश रहती है। When we wake up in the morning, it is not always possible for us to remember what happened when we were asleep. सुबह जब हम उठते हैं तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है जो हमें याद नहीं रहती है कि जब हम सोए थे तो क्या-क्या हमने ऐसा किया था। We may remember a dream, but the rest of our body was a kind of darkness in which nothing seems to have taken place. जब हम सोते हैं तो हमें कुछ सपने आते हैं कई बार, उनमें से कुछ सपने क्या होते हैं जो हमें याद रहते हैं अच्छे से, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं सपनों की जो हमें याद भी नहीं रहती है कि हमने ऐसा क्या देखा था उन ड्रीम्स में। Several things happen to our body while we are sleeping. जब हम सोते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत सी चीज़ें होती है, बहुत सी एक्टिविटीज़ होती है। As we sink deeper into sleep our muscle relax more and more. जब हम गहरी नींद में सोए होते हैं तो जो हमारी मसल्स होती है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स फॉर्म में होती है, जिसकी वजह से हमारी थकान सारी दूर हो जाती है। Our heart beat become slower, हमारी जो हार्ट बीट होती है वो भी स्लो हो जाती है। Our temperature and blood pressure go down, हमारा जो बॉडी टेम्परेचर होता है, ब्लड प्रेशर का फ्लो होता है वो भी कम हो जाता है। The ever active brain also slow down so that we can not think और एक्ट consequently. हमारा जो ब्रेन होता है बहुत ज़्यादा एक्टिव है हमारा ब्रेन, वो भी बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से हम लोग बिल्कुल कॉन्शियस नहीं रहते हैं, अनकॉन्शियस हो जाते हैं। बट we dream, लेकिन हमें क्या आते हैं, सपने आते हैं, हम सपने देखते हैं नींद में। We wake up, our temperature and blood pressure rise to normal. और जैसे ही हम उठते हैं हमारी बॉडी का टेम्परेचर और ब्लड प्रेशर पहले जैसा नॉर्मल हो जाता है। Our heart heart beat and breathing also become normal and we are fully awake. जब हम पूरी तरह से उठ जाते हैं, पूरी तरह से फ्रेश हो जाते हैं, तो हमारा हार्ट बीट और ब्रीदिंग भी जो है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। And have forgotten most if not all the dreams that had we, that we had while sleeping. और हम सभी सपनों को, जो भी हम सोने के टाइम पे सपने दे, देखते हैं उनको भी हम भूल जाते हैं, बस बहुत धुंधली धुंधली सी यादें रहती हैं उन सपनों की। What is a dream? अब आता है ये ड्रीम है क्या, सपना क्या होता है? It is an activity of the mind that takes place when we are sleep. ये ड्रीम क्या है? ये एक ऐसी एक्टिविटी है जो हम दिन के टाइम, मतलब हमारी जो एक्टिविटी होती है माइंड की, ये कोई सपना कोई भी नहीं है, बस ये हमारे माइंड की एक्टिविटी, हमारे माइंड के थॉट्स है जो हम सोने से पहले हमारे माइंड में जो चीज़ें चल चली रहती है पूरे दिन में, हमारे माइंड में जो भी चीज़ें चली रहती है वो सब हमें रात को सपने में दिखाई देती है। ठीक है, तो सपना कुछ नहीं होता है, ड्रीम कुछ नहीं होता है, बस माइंड की एक एक्टिविटी होती है, माइंड की थिंकिंग होती है। Some dreams are probable while other are not. That means only, that only mean that many of the things that happen in dreams could happen when we are awake. सपनों में कुछ चीज़ें, मतलब इन जो हमें सपनों में जो चीज़ें दिखती है उसका कोई मतलब नहीं होता है। कुछ एक चीज़ें ऐसी होती है जो हमें सपनों में दिखती है वो या तो हमारी लाइफ में हो चुकी होती है या फिर होने वाली होती है। अदर could not, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। Dreams seem to be important for several reasons. One is that a dream can help us to sleep through noise or other disturbance. मतलब जो हमारे सपना होता है रात को सोने के टाइम पे जो हमें सपना आता है वो उसमें बहुत सारी चीज़ों में इम्पोर्टेंट, मतलब हेल्प करता है। जैसे अगर मतलब हम सो रहे हैं, सपने देख रहे हैं, तो जो बाहर की डिस्टर्बेंस और होती है, शोर शराबा होता है, उस वो उसका हमें कोई पता नहीं चलता है। For example, the alarm clock ring, but our mind cause us to dream that the telephone or doorbell is ringing and what we are awake and answering it. अब देखो कई बार हमें क्या लगता है, जैसे अलार्म बजा है या कोई बेल बजा रहा है घर की, तो हमको ऐसा लगता है नींद में कि हम उठ गए हैं, हमने अलार्म बंद कर दिया है, कोई दरवाजे पे आया है, हमने उसको रिसीव कर लिया है, हमने डोर खोल के बंद कर दिया है। ऐसी चीज़ें कई बार ही हमारे होती है, वो सब ड्रीम्स ही होते हैं। कई बार ये ड्रीम्स इतने फ़नी होते हैं कि हमें लगता है अगर हमें कुछ मतलब ड्रीम, जैसे एक सपोज़ हम सो रहे हैं, डोर बेल बज रही है, तो हमें ऐसा लगता है कि हम उठ गए हैं, हमने डोर खोल लिया है, हमने देख लिया है कि कौन है डोर पे। या फिर कई बार ऐसा होता है कि अलार्म बजा, हमारी नींद, हमको ऐसा लगता है कि हमने वो अलार्म भी बंद कर दिया है। तो ऐसी कुछ चीज़ें सपनों में होती रहती है, ठीक है। तो ये जो ड्रीम्स होते हैं थोड़े फ़नी भी होते हैं। Certain doctors have found that one's dream often reveal a great deal about one problem and that if understood correctly they can provide a key or to the solution of this problem. कई डॉक्टर्स क्या बोलते हैं कि जो भी आ, कोई ड्रीम, एक ड्रीम जो होता है वो हमारे को हमारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के बारे में भी बता देता है। But we must remember one thing, लेकिन हमें एक चीज़ हमेशा याद रखनी होती है, dreams can not be use as a way to tell the future, कि हमें ड्रीम को कभी भी इस वे में नहीं लेके जाना चाहिए कि वो हमें हमारे फ्यूचर के बारे में बताएगा। They simply can never tell the future, वो हमें हमारे फ्यूचर के बारे में कभी नहीं बता सकता है कि हमारा आने वाला फ्यूचर क्या हो सकता है, आने वाले कल में हमारे साथ क्या हो सकता है। Sleep is the most common experience, but how many of us really think about the wonder and power of sleep. जो स्लीप होता है, सोना होता है, बहुत कॉमन चीज़ होती है, लेकिन जो रियली है उस रियली में एग्जैक्टली हमें इसकी पावर के बारे में नहीं पता है। Many poets have written beautiful poem about sleep. Here is one in which the poet is describe the experience of falling sleep. देखो बहुत से पोएट ने स्लीप के बारे में बहुत सी पोएम्स लिखी है, ठीक है। अब इसमें एक पोएम दी हुई है आपको। I have come to the border of sleep and un unfathomable deep forest where all must lose their way, however straight or winding, soon or late, they cannot choose. There is not any look or face of dearest look that I would not run from now. To go into the unknown, I must enter and live alone. I know not how. अब इसमें एक पोएट ने बताया कि स्लीप क्या है। जब भी हम सोते हैं तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, मतलब बिल्कुल वो अंधेरे, अंधेरा अंधेरा छा जाता है, बिल्कुल ऐसा लगता है कि हम कहीं जंगल में खो गए हैं, ठीक है। ऐसी ऐसी चीज़ें स्लीप के टाइम पे होती रहती है। बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जिसे हम नहीं जानते हैं, वो हमें सपनों में दिखता है। अननोन, मतलब अननोन थिंग्स होती रहती है कि जो चीज़ के बारे में हम सोचते भी नहीं है वो भी हमें ऐसे सपनों में दिखाई देता है, लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। So our chapter number seven is complete. इस पोएम की जो इस चैप्टर का जिन्होंने ये स्लीप के बारे में वंडर ऑफ स्लीप लिखा है, एडवर्ड थॉमस इसके राइटर हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर नंबर सेवन हमारा कंप्लीट हो गया है। इसकी एक्सरसाइज हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.